यहाँ पर हम देखेंगे कि डेमोग्राफिक डिविडेंड एमपी का क्या है। तो डेमोग्राफिक डिविडेंड बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि यहाँ पर एज ग्रुप के अकॉर्डिंगली मालूम चलता है कि पॉपुलेशन कितनी है। तो यंग पॉपुलेशन जो होती है उसको डेमोग्राफिक डिविडेंड होता है ताकि वो आपके लिए ऑफिस में काम करेंगे, लेबर एंड एजुकेटेड लोग बनेंगे। ये 15 टू 34 एज ग्रुप इंपॉर्टेंट है। 15 साल से 34 साल की उम्र में ये पॉपुलेशन हमारे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है इंडिया में। तो हमारी पॉपुलेशन यंग है। तो अगर हम 2011 के आंकड़े देखें एज ग्रुप के, तो 15 टू 34 के एज ग्रुप में एमपी में लगभग 2.5 करोड़, 15 टू 34, 2.5 करोड़ 15 से 34 की एज ग्रुप में है, लाई करते हैं। और अगर हम देखें कि ये किस किस स्टेट में है, तो आंध्र प्रदेश में 3 करोड़, बिहार में आपको इस यूथ को जॉब भी देना होगा, एजुकेट भी करना होगा। यहाँ पर कर्नाटका 2.2 करोड़, कर्नाटका, महाराष्ट्र की फिगर 4 करोड़ समथिंग है, एंड राजस्थान, तमिलनाडु, यहाँ पर डेमोग्राफिक डिविडेंड मिल रहा है हमको। उत्तर प्रदेश 6.8 crore, and then Delhi, this is high figure, बहुत बड़ी फिगर है। तो यहाँ पर हम लोगों को ये ध्यान रखना होगा कि ये एज ग्रुप को हमको सबसे ज़्यादा ये हमको यूज़फुल भी है। और यहाँ पर हम देखें तो देखिए 42 करोड़ समथिंग फिगर है जो एज ग्रुप में लाई करती है इंडिया में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एज ग्रुप है क्योंकि यही आगे जाके हम हमारे लिए इकनॉमी में यूज़फुल रहेंगे। तो 42 करोड़ इंडिया में।